या तो हम मौन सुविक्रिती के साथ बुल्डोजर के पक्ष में है या बिरोध में मुखर नहीं है संभिधान की किताब हाथ में रख करके लहराना सबसे आसान काम है उसमें एक किताब चाहिए, एक हाथ चाहिए, एक लहराना नाम की क्रिया चाहिए लेकिन उसको जीना तो कि संविधान सिर्फ पन्ना नहीं योगी जी कितना समझते हैं घर घर समझने के लिए घर वाला होना जरूरी है और घर विष्टों से बनता है चाहिद वाली छट नहीं होती है हमारे मीलोट्स को आप पर्दा कब आँखों पर से हटे और कान कब धंग से सुनने लगे इसका प्रेडिक्शन बड़ा बुश्किर बुल्डोजर कश्मीर में बीचाना किसी भी कम्यूनिटी ने किसी भी लोग ने कश्मी के लिए आवाज नहीं उठाए एक देश में मानौरेटीज के साथ कैसा बैभार होगा वो तै होता है कि सरहत के पार कैसा बैभार होगा क्योंकि नफुरत को सरहत पार करने में वीजा नहीं चाहिए सब लोग लहा लूट होने लगे आप दिखिए पड़िवरता है और हम अक्सर में कहता हूं कि जब मैं विश्य विद्याले में था पटना में तो मुझे क्रांती भतवा में दिखती थी इस मेंडेट ने भी वही किया लगों को लगा बस आ गया है पहुँच गया है अब देखिए अब क्या मजाल कि अधिन अगें टूव्ट रॉक है यह मेंडेट का चरित्र समझने में भी हम भूल रुक है अपने बार बार नदीम आप जिकर कर रहे थे मध्य प्रदेश टॉप कर रहा अभी लेस्ट में बहुत दिन टॉप में नहीं रहेगा आसाम कॉंपिटिशन है और उत्तर प्रद कि अगर बुल्डोजर के पुति ये आतर्शन पैदा करने में वो सक्चम है तो जो वजात साब कह रहे थे हैं या हर्श सांग कर रहे हैं हमारे अंदर भी या को हम मौन सुकृति के साथ बुल्डोजर के लिए पक्ष में है या बिरोध में मुखर नहीं है तो वो भी एक त जो टूइट कर दिये और लगा कि हमने अपने कर्तब की इतिश्री कर लिए बाशाजी ने कहा और मैं इस कई मंच पर इस बात को दोहरा चुका हूं कि किसी को बुरा नहीं लगना चाहिए संविधान की किताब हाथ में रख करके लहराना सबसे आसान काम है उसमें किताब चाहिए एक हाथ चाहिए एक लहराना नाम कि क्रिया चाहिए लेकिन उसको जीना क्योंकि संविधान सिर्फ पन्ना नहीं है साधा पन्ना नहीं है आपको उसको याद है हर्ष के किताब का सिर शक्ता इफान नौट रॉंग तेकिंग साइट्स, और हावत जिन एक प्रख्यात अमेंटी लिखत थे, उन्होंने खा कि यू कांट बी नूट्रल इन अ मूविंग ट्रेन, तो ये नूट्रालिटी का या देखेंगे, या माहल बड़ा खराब है, पुलराइजेशन हो सर पे चुनाव आने वाले हैं, इसमें बड़ा नुक्सान किया है, इस डिस्कोर्स में, और इतना नुक्सान किया है, कि मैं बिहार के लोगसवा चुनाव के दरान, एक छेतर में गया, तो एक बड़ी बाबानुमा शटल देखी, और उसका चुनाव चिन न बुल्डोजर तो मैंने पुछा भई, इन्होंने मान के बुल्डो जरी ले है, चुनाव चिन, उस रख्ती को पता है, और वो यूपी से सठाई लाका है, इतना हिंद मैं आपको देला, अगर गोरकपूर होता तो बिहार क्यों ले जाता है, जिस दिन गोरकपूर को बिहार ले जाओंगा मैं यह कहना चाहरा था कि एक जो एक जो कंसेंसस बिल्डिंग हुई है, क्यों हिमांटो विश्व सर्वां, मिया मिया भूल करके, और हर तिन सुबह हमारे यहां यूज एजनसी आती है, पृतिक्रिया लेने के लिए, हलांकि यह अलग मसला है, जो मैं जानता हूँ, कभी मामला गुहाटी और लकनों में बीच लिड़ा हुआ है, जिसके बीचे गांधी नगर है, लेकिन हमारे लिए वो मुश्किल नहीं है, हमारे लिए जो वजाह साब कह रहे हैं, हम प्रती दिन अपनी जमीन खो रहे हैं, क्या करें में चुनाओ जीक्र के ही अगला, अग कटाओ बटा च्छटा देश, मैं यहाने से पहले के लोगों ने जिक्र किया, मैं सोच रहा था, दो तीन मिनट और लोगा, तो मैं यह सोच रहा था कि दुनिया में और कौन से देश हैं, जहां इस तरह की रवायत है, गुल्डों गर चला देने की, तो एक मातर नाम जो आया, सिर्फ आज से नहीं, दश्कों से, वो है इसराइल, और इसराइल को मैं डंके की चोट पे अनलॉफूल एंटिटी मनता हूं, उसकी पहचान ही गर, विदारी है, मतलब गर, गर खानुनी है, अपने देश के बारे में मुझे यह इस बात का मुग उन्हीं एंटिटी नहीं है, इसको गांधी नहीं आजवाजाब में करा है, इसको सम्विधान बावसा भीमराओं मेर करने लिया, उस मुल्क में अगर यह हो रहा है, तो यह सिर्फ आज की लिट में, और मैं समझता हूं कि इसमें भी पुलिटिकल पार्टी इसको भी मुसल्मान है, बिना किंतू परंतू हलाकी के, मुसल्मान टार्गिट किया जा रहा है, एक्यूजड हैं आग, एक्यूजड, मुझसे जादा बिद्वान लोग हैं, जिस परिच्षा को पास करके, मतलब पास करके बड़े वहधों तक पहुँचे, उसमें मैं फेल कर गया है का आई-स का मुझे लगता है कि किसी भी धारा में किसी भी धाराम है किसी भी धारा में साथ यह जो नई वाली आई है संहिता गंड न्याय वगेरा वगेरा इसमें भी नहीं अब तक मिला नहीं है संसद को ही नहीं मिला तो आप और मैं ये कह रहा हूँ कि इसके लिए जिस प्रकार की चीजे हो रही है जब आप किसी एक्यूस्ट कहने के बिलाब पे घर गिराते हो आपको घर की अवधार ना समझनी हो गी योगी जी कितना समझते हैं घर घर समझने के लिए घर वाला होना जरूरी है घर ने घर वाला यहां हो नहीं घर वाला उसका दूसरा अर्थ भी होता है मुझको उसमें तालुक नहीं है हो या नहो घर और घर विष्टों से बनता है चाहिद वाली च्छत नहीं होती है उसमें मेरी बेटी की पैंसिल होगी उसकी किताबें होंगी हो सकता मैंने जुर्म किया हो मेरी बेटी ने ने किया मेरे बेटे ने ने किया होगा जब आपने घर गिनाया तो छट सिर्फ मेरी ने गिरी आपने उसकी छट ले ली तो जब तक हम इस भी मर्श को आगे लेकर ना जाएं एक और जी आजकल मैंने कंटेंट पे कृष्णा यह को पर दिया है उसके बाद से मुझे को ड़ नहीं लगता है मेरा मानना है ना कि जुडिसियरी सिर्फ कलकेटा नहीं हर जगा जुडिसियरी का भी सेलेक्टिव अप्रोच है हमारे मीलाट्स को आप परदा कब आँखों पर से हटे और कान कब धंग से सुनने लगे इसका प्रेडिक्शन बड़ा बुश्के रहा और मैं नहीं मानता हूँ कि बेंच से फरक पड़ता है अगर पूरे के पूरे कोट का नजलिया साफ होगा तो बेंच थलाने का हो या धिमकाने का हो उसको रूल अफ लॉस है चीजों को तैय करना होगा बेल डिनाय नहीं करनी होगी आज ही अवतर नहीं है कि माईखालित के बारे में इखालित सैफिक है umr खालित के बारे में बाकी के बारे में लेकिन ये एक संधू दल है मुसल्मान का गर गिलना मुसल्मान सड़कों पे आए देश के लिए वजास साब अभी मैंने एक आर्टिकल लिखा है यही इसी आधार पर और जो अख़वार मेरा आर्टिकल लबक के छाप लेता वो पिछे दस दिन से रखे हुए इस आर्टिकल को मैंने ये कहा अगर मैं अपने देश से मुहबबत करता हूँ तुम्हें सरकार का कटूं आलोचक मुझे होना चाहिए और अगर मैं सरकार की आरोजना नहीं करता हूँ मैं अपने देश से मुहबबत नी करता हूँ चैसा का किसी की यूपीय हो एंडिय हो और फ़लाना दिनकाने किसी की तो मेरा यह कहना है और वो अख़वार ये विसुत्र वाइसनग प्रेक्रिंटी के आर्टिकल को भी छापने में थोड़ा चार-पाच बार सोच रहे हैं तो इससे आपको पता चलता है कि बीमारी कितनी गहरी हो गई है आखरी टिपनी करूंगा इससे पहले कि मैं बुल्डोगर कश्मीर में भी चला काफी चला हमारे नौर्थ इंडिया में किसी भी कम्यूनिटी ने किसी भी लोग ने कश्मीर के लिए आवाज नहीं उठाए कश्मीर को अब कभी यो कहते हैं कि लैंड्सकेप मैंड्सकेप से नहीं समझा गया कश्मीर उत्तर भारत में वोट लेने का उकरन बन के रहा गया कश्मीर में वोट नहीं चाहिए लेकिन कश्मीर के नाम पर उत्तर प्रदेश में वोट चाहिए बिहार में वोट चाहिए और किस किस तरह का दिमर्ष पैदा किया गया था उसी नफलत का वो एक स्टेक्शन था तब लोग नहीं समझ पाए और मेरा मानना है कि आगरी चीज़ करूगा अभी कई दोस्त बारबार कह रहे थे कि बंगलादेश में हिंदूज और अधर माइनॉरिटीज के लिए जो हो रहा है सच मुझ चलिए मैं तो वहां भी कहूंगा बहुत धुरा हो रहा है हम सब को जागना चाहिए आवाज उठानी चाहिए लेकिन हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि सन 47 तक यह तीनों देश एक थे हिंदूस्तान पाकिस्तान बंगलादेश एक देश में मानॉरिटीज के साथ कै इसा बेवार होगा वोता होता है कि सब्सक्राइब करने में विजा नहीं चाहिए पुलिटिकल क्लिएरेंस नहीं चाहिए हमें जोनों पढ़ती है पुलिटिकल क्लिएरेंस की मैं इसे इतना कहुंगा शुभी आई-पी-स एई-एदिन साम मेरी तविए बहुत ठीक नहीं किसी function में था तो आज कल greetings का आधान पुर्दान हो ना हो viral का आधान पुर्दान बहुत तेजी से हो जाता है शुर्भिया आप सो बोगा जिन्दाबाद साथियों जिन्दाबाद रहें और आवाद उठाते हैं शुर्भिया निस्नल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो निस्नल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं निस्नल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़ करें लाइक करें कमेंट जरूर करें